नमस्कार दोस्तों वेल्कम बैक टू माई चानल जहां आपको मिलता है सिर्फ वो सिफ एंडेटेंड्मेंट और आज मैं आपके साथ एवेंजर्स असेंबल का ना इशू शेर करने वाला हूँ तो यार आज का इशू बहुत ही अलग है जितना सोचा था उससे कहीं ज्यादा मिला और मैं काफी एक्सेडेट हूँ इससे एक्स्प्लेंड करने के लिए तो यार अप तक अपने देखा कि लोकी 616 के एवेंजर्स एवेंजर्स वन मिलियन और मर्टीवसल एवेंजर्स मिलकर डूम और उसकी आर्मी को रोकने लगते है लेकिन तब ही उन्हें बत चलता है कि वहाँ पर जाइंट साइस मैफिश्टो आच चुका है तो यार इसे ही ओसम कंटेंट मैं आते रहता हूँ तो अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो वीडियो के लाइक कर देना और चैनल को स तो कहानी की शुरुआत में हम जाइंट मैफिश्टो की बैक स्टोरी देखते है जो असल में 616 का मैफिश्टो है और वो 616 पे है और तब उसे वहाँ पर केट थानस दिखाई देता है जो पिछले एपिसोड में गायप हो चुका था तब ही केट थानस मैफिश्टो से कहता है कि सच हमेशा कड़वा होता है और सच यह है कि तुमारी Master of Evil कुछ काम की नहीं है गोश्ट कोबलिन मर चुका है Black Skull से उसका Symbiode छीना जा चुका है और King Killmonger Iron Fist के हाथों मर चुका है और Dark Phoenix और Doom दोनों कहीं जिस पर मैफिश्टो यंग थैनस से पुछता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो जिस पर थैनस कहता है कि मैं यहाँ नॉलिज लेने बैटा हूँ इन लाशों से और तब हम Master of Evil के मेंबर्स की लाशे देखते हैं लेकिन तब ही Black Skull कुछ कहने लगता है तब ही मैफिश्टो यह देखकर थैनस से कहता है किस girl कुछ कह रहा है जिस पर थैनस कहता है कि उसे कहने दो लेकिन तुम्हारा महान प्लैन और तकी ईतियास को बदलने का अब भी कर चुका है लेकिन पता नहीं क्यूं तुम इससे खुष हो जिस पर मेफिष्टो थैनस से कहता है कि तुम भी King of Hell उतने ही समय थे जितना की में था और तुमने भी ये सिखा होगा कि हरकर जितने वाले को क्या कहते है इन इंसनों ने मुझे भले ही हरा दिया हो लेकिन मेरे पास इन लोगों के लिए एक नाय प्लैन है जिस पर धैनस मेफिष्टो से पूछता है कि तुमारा प्लैन क्या है क्या तुम अकले Avengers से बिढ़ने वाले हो तब तो तुमारी हर पक्की है ये सुनते ही मेफिष्टो हसने लगता है और कहता है कि मेफिष्टो वसिस Avengers ये काफी अच्छा एडिया है ये कहते ही मेफिष्टो गौड केरी के और पोटल खोलता है और गौड केरी के और आ जाता है लेकिन तब ही मेफिष्टो देखता है कि बचे हुए मेफिष्टो उसका स्वागत करने के लिए खड़े थे तभी वे मेफिस्टो 616 से मेफिस्टो से कहते है कि तुमने हमें धोका दिया है और अब तुम्हें उसकी सजा मिलेगी लेकिन तभी 616 का मेफिस्टो बाकि सारे मेफिस्टो पर अटेक कर देता है तब ही मेफिस्टो उन सारे मेफिस्टो को मार गिराता है और तब सारे मेफिस्टो को मारने के बाद मेफिस्टो मैजिक का इस्तमाल करके उनने लगता है और कहता है कि कौनसिल कमजर पड़ चुकी है और एवेंजस उन से लड़ रहे है लेकिन इसी बिच मैं पाउर्फिल होत जहां एक तरफ Mephisto तबाई मचा रहा है तो वही दूसरी तरफ Doom और उसके आर्मी है यहां Doom की आर्मी मिलकर स्क्वर्टश के क्यासी कांष उसके करते हैं कि मुझे इस लड़ाई से बाहर कुछ सुनायने दे रहा है, जिसपर LSO कहती है कि नहीं, यहां कुछ और भी है, क्योंकि हमारे पेरो तरले जमीन अब हिल रही है, जिसपर freak कहती है, कि हमारे पास पहली का टाइम नहीं है, यहां बहुत सारे ढूम से, और एक ढूम प्लैनेट भी है जो खतामोने का नाम ने ले रहा है जिस पर एलसियो कहती है कि अगर ऐसा है तो अब समय आ चुका है जिस पर एटली पुछती है कि कौन से चीज़ का समय आ चुका है जिस पर एलसियो कहती है कि अब समय आ चुका है कुछ ऐसा करने का जिससे कि हमारे सो सकते हैं उन्हें इकटा करो क्योंकि जायंट मेफिष्टो तुमारी और आ रहा है तब ही हम गौड अफिष्ट को देखते हैं जो कही पर गिरा हुआ है और कहता है कि जल्दी करो हमें और एवेंजिस की जरुवत है तब ही हम देखते हैं कि कैप्टन मार्वेल्स का हेरी केरियर मेफिष्टो के सामने आ जाता है और जायंट मेफिष्टो पे अटेक कर देता है लेकिन मेफिष्टो एक ही बार में हेरी केरियर के साथ साथ उसके अंदर के सारे Captain Marvels को मार गिराता है यहां लोकी डुम के साथ लड़ने में विजी था कि तब ही Ant-Man लोकी को कौनटेक करता है और कहता है कि हमने अभी-अभी Carroll के रेर को खोया है क्योंकि यहां पर Celestial के साइस का Mephisto है और उसके साथ डूम प्लैनेट भी है जो कही सारे Avengers को मार रहा है तो बता मुझे तुम्हारी पास इसके लिए कोई backup है जिस पर लोकी Antman से कहता है कि थोड़ी दिर रुको मैं बिजी हूँ लेकिन तबी डूम लोकी पर एटेक कर देता है और कहता है कि बस मैं यही डर तुम्हें मैंसुस करना चाता हूँ तबी लोकी Antman से कहता है कि तयार हो जाओ क्योंकि मैंने और भी Avengers को यहाँ बुलाया है यह कहते ही हम देखते है कि सारे डूम के बीच अच्चनक से कजार आ जाता है और सारे डूम्स को एक ही जटके में खतम कर देता है तबी 616 का कैप्टन अमेरिका कजार के पास आता है और कहता है कि कजार कहा थे तुम तुम्हें तब से नहीं देखा था जब से तुम समय में कहीं खो गये थे जिस पर कजार कैप्टन से कहता है की हाँ मैं कहीं खो गया था लेकिन मैंने उस समय में कुछ दोस्ट बनाये है और उनके साथ कुछ नहीं पावर्स मिली है और वो है पावर कोश्मिक ये कहते ही कजार एक डूम को जोरदर पंच मारता है और कहता है कि ये रहा मेरा नया दोस्त ये कहते ही हम देखते है कि नया दोस्त कोई और नहीं बलकि गैलेक्टरस है जो भी यहां आ चुका है तभी कजार कहता है कि ये है गैलेक्टरस दे वर्ल्ड इटर और अफ फिलहल के लिए एक Avenger तब ही Galactus कजार से कहता है कि Herald तुमने मुझसे वादा किया था कि तुम मुझे lifetime का खाना दोगे अगर मैं तुमारे साथ यहां आ गया तो तो मुझे वह खाना चाहिए जिस पर कजार कहता है कि हाँ मैंने कहा था और यह रहा तुमारा खाना यह कहते ही कजार Galactus को यहां आ चुके है यह सुनते ही Captain बूछता है कि यह कौन बोल रहा है तब ही हमें पते चलता है कि यह Gorilla Man बोल रहा था और उसके साथ अर्सा मेजर भी है तब ही Gorilla Man Captain से कहता है कि मैं अकेला नहीं हूँ मेरे साथ मरा हुए Celestial भी है जो खुद को Death Lock कहता है यह कहते ही हम देख है तो वही Captain America एक Doom को मार गिराता है यहां Captain Marvel Iron Man और Star Panther मिलकर Doom को मानने लगते है तो वही हम देखते है कि LCU, Frick और Attlee ने वहाँ पड़े Hammers को उटा लिया था और Thunder को समून करते है तब ही Frick धीरे से कहती है Avengers Assemble लेकिन तब ही Attlee कहती है कि जोर से बोलो ताकि सब Multiverse को पता चल स की यह कहते ही Frick जोर से कहती है Avengers Assemble और तब हम देखते है कि सारे Heroes जो अब तक जिन्दा थे वह इकटा हो चुके है और उनके साथ अब कजार, Galactus, Celestial Death Log भी थे और इसे के साथ यह कहानी यही Continue हो जाती है